हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये ट्वेंटी थर्ड मई से लेकर ट्वेंटी नाइन्थ मई तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। देखिए आपका एक एक लाइक, एक एक सब्सक्रिप्शन, एक एक शेयर हमारे लिए बहुत मायने रखता है। इनफैक्ट यही एक मोटिवेशन भी होती है नेक्स्ट वीडियो को बनाने के लिए। तो अगर आपको वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ आप खुल के लाइक करें, खुल के शेयर करें, खुल के सब्सक्राइब करें। इसी के साथ साथ अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपने वीडियोस को, सॉरी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए Sagittarius, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं knight of pentacles reverse and suppression. और देखिए सप्रेशन का कार्ड एक प्रेशर, एक बर्डन मन ही मन किसी चीज़ को लेकर स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में महसूस करने की बात करता है। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे इस प्रेशर, इस बर्डन के लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि मनी, पैसे या फिर मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों को लेकर एक प्रेशर, एक बर्डन आप महसूस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि जितना आप काम कर नहीं सकते हैं उससे भी ज़्यादा आप काम कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ली हुई हैं एंड इन द प्रोसेस देखिए आप खुल के अपनी बात नहीं कह रहे हैं, आप खुल के जो करना चाह रहे हैं वो नहीं कर रहे हैं या फिर नहीं कर पा रहे हैं, आप अपने लिए कहीं स्टैंड्स भी नहीं ले पा रहे हैं या नहीं ले रहे हैं। तो यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी Sagittarius कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसी प्रेशर को आप ऑफलोड करें, आप कहीं अपने लिए स्टैंड्स लें और जितना कर सकते हैं उतना ही करें, क्योंकि देखिए टेम्परेरीली हम नहीं देख पाते हैं, लेकिन आगे जाके इसी प्रेशर, इसी बर्डन की वजह से हमारी फिज़िकल हेल्थ इफ़ेक्ट करती है और फिर हम बहुत परेशान होते हैं। और देखिए इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी नाइट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आपने एक पॉज लिया हुआ है, आप रुके हुए हैं, आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं लेकिन नहीं बढ़ पा रहे हैं या फिर नहीं बढ़ रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आ रही है, लेकिन आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, आप शायद हंड्रेड परसेंट श्योर होना चाहते हैं आगे बढ़ने से पहले। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको कहूँगी कि आप सोचें, आप समझें, लेकिन इतना ज़्यादा भी टाइम ना लगाएं कि फिर वो अपॉर्चुनिटी मिस हो जाए। और देखिए कहीं बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अगर आपको रोक रही हैं इसी अपॉर्चुनिटी को लेने के लिए, तो इस चीज़ को भी ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। एंड पर्सनल फ्रंट से आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं डेविल रिवर्स एंड ट्रैवलिंग। देखिए डेविल का कार्ड भी कहीं प्रेशर की बात करता है, कहीं you know stress और टेंशन की बात करता है। तो देखिए इन्हीं कार्ड्स को देख के या फिर सुन के आप परेशान ना हो Sagittarius, क्योंकि वीकली रीडिंग में बहुत बड़े मसले नहीं होते हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। और देखिए टैरो गाइडेंस के लिए होता है, इस रीडिंग से गाइडेंस लेके आप कहीं चीज़ों को बेटर कर सकते हैं या फिर इसी स्ट्रेस, इसी परेशानी को आप अवॉइड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए डेविल का कार्ड अगेन प्रेशर की बात करता है और पर्सनल फ्रंट में भी सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन डेविल कहीं ऑब्सेसिव एनर्जीज की बात करता है और डेविल के नीचे ट्रैवलिंग का कार्ड कहीं लिटरली कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि भाई ट्रैवलिंग आप कर रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड एक प्रेशर आप महसूस कर रहे हैं, कोई जगह छोड़ के आपको दूसरी जगह जानी है फिजिकल लेवल पे और इसलिए आप परेशान हो रहे हैं। कुछ के लिए देखिए इंटरनल इमोशनल मेंटल लेवल पे एक शिफ्ट लाना चाह रहे हैं, एक मूवमेंट लाना चाह रहे हैं, किसी चीज़ को छोड़कर आपको आगे जाना पड़ रहा है और इसीलिए आप परेशान हो रहे हैं। तो देखिए मैं आपको यही कहूँगी कि प्रेशर और टेंशन से अगर कुछ मसले हल होते होते तो देखिए हम दस लोगों को और बुलाते और बोलते चलो भाई हम परेशान होते हैं, क्योंकि इससे कोई हल होता नहीं है। हम सिर्फ़ और सिर्फ अपनी फ़िज़िकल हेल्थ को ही परेशान करते हैं। तो देखिए जिस चीज़ को आप चेंज कर सकते हैं आप चेंज करें, जिसको आप चेंज नहीं कर सकते हैं उसको जितनी जल्दी आप एक्सेप्ट कर लेंगे उतनी ही जल्दी आप अपनी ज़िंदगी को आसान कर लेंगे, उतनी ही जल्दी एक सुकून आप अपनी ज़िंदगी में लेकर आएंगे। और देखिए दोनों ही कार्ड्स कहीं स्टबन एनर्जीज़ की भी बात करते हैं, कहीं किसी चीज़ को लेकर एक ज़िद भी रखने की बात करते हैं। और अगर ऐसा भी आप पाएँ Sagittarius तो इस चीज़ को भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए जब हम स्टबन वाली एनर्जीज़ में होते हैं तब भी हम सिर्फ एक परेशानी अपने लिए लेकर आते हैं। जैसे कि मैंने आपको अभी बताया, जब भी भी हम उन चीज़ों को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं जिनको हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, जिनको हम चेंज नहीं कर सकते हैं, तभी हम परेशान भी होते हैं। और जब हम एक गोइंग विद the flow वाली एनर्जीज़ में रहते हैं तब हम अपनी ज़िंदगी को बहुत आसान करते हैं। तो देखिए, इस वीक ओवरऑल कार्ड्स की तरफ से आप लोगों के लिए यही गाइडेंस है कि आप गोइंग विद the flow वाली एनर्जीज़ में रहें, एक सरेंडर मोड में रहें। एंड गाइडेंस है आप लोगों के लिए कार्ड है अननोन टेरिटरी, और ये कार्ड कहता है you are exactly where you need to be. तो देखिए, हमने दोनों ही फ्रंट्स के कार्ड्स में देखा कि आप किसी चीज़ को लेकर परेशान हो रहे हैं, और ये कार्ड भी कहता है कि इस वीक अगर आप अपने आप को लॉस्ट पाएँ, जहाँ पे आपको समझ नहीं आ रहा कि आप क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, आप कहाँ पर हैं, तो आप वही कर रहे हैं जो आपको इस सिचुएशन में, इस सर्कमस्टांसेस में एग्जैक्टली करना चाहिए। और फिर से देखिए, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा कि आप कहाँ हैं, तो आप एग्जैक्टली वहीं हैं जहाँ आपको होना चाहिए। एट टाइम्स क्या होता है ना Sagittarius, कि जो भी हमारी लाइफ में होता है कहीं हम उसको नहीं समझ पाते हैं, कोई भी चीज़ you know एक सेंस नहीं बना रही होती है, लेकिन आगे जाके उसी चीज़ को जब हम समझते हैं तो हमें लगता है कि उस टाइम पे वो चीज़ कितनी अच्छी हुई और उसी की वजह से आज हमारी लाइफ कितनी अच्छी है। तो इस वीक भले ही आपको चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं, आप यूनिवर्स पे ट्रस्ट रखें, फेथ रखें कि जो भी हो रहा है वो बहुत ठीक हो रहा है और यही चीज़ें आपको उसी डायरेक्शन में लेकर जाना चाह रही हैं जहाँ पे आप जाना चाहते हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सैटर्न प्लैनेट का कार्ड है और इस कार्ड के हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Capricorns आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ace of cups and silence. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आपको मनी, पैसा, फाइनेंसेस, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड उतना गेन, उतना फ़ायदा हो या नहीं हो, लेकिन एक हैप्पीनेस, एक जॉय, एक सेटिस्फेक्शन आप ज़रूर महसूस करेंगे। और देखिए, इसी हैप्पीनेस, इसी सेटिस्फेक्शन के लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी आप काम कर रहे हैं आप उसको बहुत इन्जॉय कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई नई बिगनिंग या तो हो रही है या फिर आप करना चाह रहे हैं। और देखिए, नई बिगनिंग भी सबके लिए डिफ़र करेगी। कुछ के लिए नया जॉब हो सकता है, कुछ के लिए नया प्रोजेक्ट हो सकता है, कुछ के लिए नई टीम, नई जगह हो सकती है, कुछ के लिए सिंपली कोई भी नए काम करने का तरीका हो सकता है, या फिर से मैं कहूँगी कि कोई भी नई चीज़ हो सकती है जो एक हैप्पीनेस, जो एक जॉय, जो एक सेटिस्फेक्शन लेकर आ रही है। और डीपर लेवल के लिए देखिए साइलेंस का कार्ड भी कहीं एक सुकून, एक पीस ऑफ माइंड महसूस करने की बात करता है, एक बहुत ही पॉजिटिविटी भी अगेन मैं कहूँगी महसूस करने की बात करता है। और पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the high priestess and schizophrenia. और देखिए स्किज़ोफ्रेनिया का कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर एक स्टक एनर्जीज में आप रह सकते हैं, जहाँ पे कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपको कोई डिसीजन लेना है, कोई चॉइस लेनी है और कहीं यही डिसीजन, यही चॉइस आप नहीं ले पा रहे हैं क्योंकि आप टू माइंड्स में हैं। एक मन आपका कुछ और कहता है, दूसरा मन आपका कुछ और कहता है। और देखिए इन जनरल भी कहीं एक इन एक्शन, एक इनडिसाइसिव एनर्जीज रह सकती हैं। और शायद इसीलिए देखिए आप बहुत एक्टिवली किसी भी चीज़ में इस वीक इन्वॉल्व होते हुए नहीं दिख रहे हैं, बहुत एक्टिवली किसी भी चीज़ में पार्टिसिपेट नहीं करते हुए दिख रहे हैं, आप चीज़ों से, लोगों से विड्रॉ कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे भी सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन ये कार्ड्स कहते हैं कि शायद आप इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं, शायद आप किसी भी चीज़ को लेकर जल्दबाजी नहीं करना चाह रहे हैं, आप बहुत ही विजडम के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। और देखिए कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि एक सीक्रेसी सी आप मेंटेन कर रहे हैं, कहीं खुल के अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस को नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं, या फिर किसी से कोई चीज़ छुपाना चाह रहे हैं। और देखिए कुछ Capricorns के लिए कोई इंसान भी आपकी लाइफ में हो सकता है जिसकी एक सीक्रेटिव सी एनर्जीज हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए रेनबो ब्लेसिंग्स का कार्ड है। ये कार्ड कहता है blessings are showering your life. तो देखिए यूनिवर्स बहुत सारी ब्लेसिंग्स आपके ऊपर शॉवर कर रहा है। जितना आप ग्रेटफुल रहेंगे, जितना आप यूनिवर्स को you know thank you बोलते रहेंगे, उतना ही इन ब्लेसिंग्स को आप बढ़ाते रहेंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए द नॉर्थ नोड का कार्ड है और नॉर्थ नोड एस्ट्रोलॉजी में कहीं राहु को रिप्रेजेंट करते हैं। तो इस कार्ड के हिसाब से आप जो भी कलर्स पहने इस वीक आप ब्लू ब्लैक कलर्स को अवॉइड करें। इनफैक्ट देखिए अगर आप लाइट कलर्स पहनेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। एंड सिग्निफिकेंट डे इस वीक आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए Aquarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ace of pentacles and possibilities.
और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में कैसे आप चीज़ों को एक्सपैंड करें, कैसे आप चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाएं, उसी पे ही आप फोकस करते हुए दिख रहे हैं। और जो भी इश्यूज़, जो भी मसले हैं, जो भी रिस्ट्रिक्शंस या लिमिटेशंस हैं, इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड उनको आप ओवरकम करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। और बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस भी मन ही मन रहता हुआ दिख रहा है। आप नेक्स्ट स्टेप्स प्लान कर रहे हैं, आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। और इसी से ही रिलेटेड या तो कोई नई बिगनिंग हो रही है या फिर कोई नई बिगनिंग आप करना चाह रहे हैं। और देखिए जनरल रीडिंग होती है तो ये नई बिगनिंग सबके लिए थोड़ी थोड़ी डिफर कर सकती है। कुछ के लिए नई जॉब हो सकती है, कुछ के लिए नया प्रोजेक्ट हो सकता है, कुछ के लिए नई जगह हो सकती है, कुछ के लिए नए काम करने के तरीके हो सकते हैं, कुछ के लिए नया कोलीग हो सकता है। अगेन कोई भी नई बिगनिंग इस वीक या तो आप करना चाह रहे हैं या फिर हो रही है। और कहीं ये नई बिगनिंग मनी, पैसा, फाइनेंसेस, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड एक गेन, एक फ़ायदा लाते हुए दिख रही है, कहीं एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी भी लाती हुई दिख रही है। और ओवरऑल के लिए देखिए बहुत ही रियलिस्टिक, बहुत ही प्रैक्टिकल तरीके से आप चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। पीछे अगर कोई काम आप करना चाह रहे थे और लिटरली आपको ऐसे लग रहा था कि दरवाजे ही बंद हैं, कहीं कुछ इश्यूज, कुछ मसले भी अगर आप फेस कर रहे थे तो इस वीक कहीं वही दरवाजे खुलते हुए दिख रहे हैं, कहीं वही चीज़ें आसान होती हुई दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ace of swords reverse and experiencing. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में एक पैसिव सी एनर्जीज रह सकती हैं, एक वेटिंग एंड अलाउइंग वाली एनर्जीज रह सकती हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए ये वेट, सबके लिए इंतज़ार डिफ़र कर सकता है। कुछ के लिए किसी फ़ोन कॉल, किसी मैसेज, किसी न्यूज़, किसी ईमेल का वेट हो सकता है। कुछ के लिए देखिए राइट टाइमिंग का वेट हो सकता है, यानी कि जो भी आप करना चाह रहे हैं उसी से ही रिलेटेड सही समय का आप इंतज़ार कर रहे हैं। एंड इन द प्रोसेस हो सकता है कि आप लॉन्ग टर्म प्लानिंग करना चाह रहे हैं, लॉन्ग टर्म गोल्स बनाना चाह रहे हैं, यानी कि करंट चीज़ों पे इतना फोकस आप नहीं करना चाह रहे हैं, आप दूर के बारे में ज़्यादा सोचना चाह रहे हैं या फिर सोच रहे हैं। और देखिए कहीं हो सकता है इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड एक फाइटिंग स्पिरिट रखने की ज़रूरत है जो कि आप नहीं रख पा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड रिवर्स है। तो देखिए अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो सोर्ड के ऊपर क्राउन बना हुआ है और क्राउन कहीं विक्ट्री की बात करता है, सक्सेस की बात करता है। तो नटशेल में ये कार्ड कहता है कि अगर आप फाइटिंग स्पिरिट रखेंगे, अगर आप लॉजिकली चीज़ों को डील करेंगे, आप एक क्लैरिटी लेकर आएंगे, अपने गोल, अपने मकसद पे फोकस रखेंगे तो डेफिनेटली जो आप चाहते हैं उसको आप पा पाएंगे। और कहीं भी देखिए इन्हीं सब चीज़ों को आप नहीं कर पाएंगे तो फिर आप हो सकता है कि उस चीज़ को ना अचीव कर पाएँ, तो फिर हो सकता है कि आपको सक्सेस और विक्ट्री ना मिले। तो यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी कि इस week specifically again personal front के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि किसी भी चीज़ को लेकर अगर कंफ्यूजन है उसको आप ख़त्म करें, किसी भी चीज़ को लेकर अगर बहुत डिस्ट्रैक्टेड सी एनर्जीज़ हैं उनको आप ओवरकम करें और फिर से एक क्लैरिटी लेकर आएँ, एक डिटैचमेंट लेकर आएँ, एक फोकस लेकर आएँ। और ऐसा अगर आप कर पाएंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप बहुत बहुत बेहतर कर पाएंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए रीचिंग योर डेस्टिनेशन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है your light is shining brightly. तो देखिए फिर से कार्ड्स आपको मैसेज दे रहे हैं कि आप अपनी मंजिल, अपने मकसद के बहुत करीब हैं। और देखिए ऐसे में बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप गिव अप ना करें, आप you know एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखें और आप बहुत ही will power determination के साथ आगे बढ़ते रहें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए मार्स प्लैनेट का कार्ड है और इसके हिसाब से रेड कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Pisces आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं eight of cups reverse and healing. और ये कार्ड्स कहते हैं कि पीछे किसी भी चीज़ को अगर आप छोड़कर आगे बढ़े थे और कहीं इसीलिए आप लो फील कर रहे थे, इमोशनली हंड्रेड परसेंट नहीं फील कर रहे थे, तो इस वीक कहीं उसी चीज़ के पास आप वापस जाना चाह रहे हैं या फिर जा रहे हैं। और देखिए जनरल रीडिंग होती है तो थोड़ा थोड़ा यहाँ पर सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ लोगों के लिए कोई जगह हो सकती है जिसको छोड़कर आप आगे बढ़े थे और इस वीक उसी जगह के पास अगेन आप वापस जाना चाह रहे हैं या फिर जा रहे हैं। और इसीलिए हो सकता है कि आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर ट्रैवल रिलेटेड प्लानिंग चल रही है। कुछ के लिए कोई प्रोजेक्ट हो सकता है, कोई टीम हो सकती है, जॉब हो सकती है, जगह हो सकती है, कोई पुराना काम करने का तरीका हो सकता है या फिर से कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको छोड़ के आप आगे बढ़े थे और इस वीक आप वापस जाना चाह रहे हैं या फिर जा रहे हैं। और ऐसा करके देखिए एक बेटर फीलिंग आपको होती हुई दिख रही है। और देखिए डीपर लेवल के लिए हीलिंग का कार्ड भी कहीं सिमिलर सी एनर्जीज की बात करता है।
ये कार्ड कहता है कि पीछे किसी चीज़ को लेकर अगर आप इमोशनली लो फील कर रहे थे, एक हर्ट, एक परेशानी महसूस कर रहे थे, तो इस वीक उसी की हीलिंग हो रही है और कहीं उन्हीं एनर्जी से आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। और किसी इंसान की तरफ से एक इमोशनल सपोर्ट भी Pisces आप लोगों के लिए अवेलेबल रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the hierophant and projections. और ये कार्ड्स कहते हैं कि जो भी बड़े लोग हैं, एल्डरली लोग हैं आपकी लाइफ में, उनके साथ आप ज़्यादा कनेक्ट करना चाह रहे हैं या फिर उनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं। और कहीं देखिए अपनी बातों को लेकर, अपनी चीज़ों को लेकर आप थोड़े से फिक्सेटेड, थोड़े से रिजिड भी रहते हुए दिख रहे हैं। जैसे होता है ना ओल्ड is gold, तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है जो भी पुरानी कहावतें हैं, पुरानी जो चीज़ें हैं, उनको इस वीक आप ज़्यादा फॉलो कर रहे हैं। आप रूल्स को भी अगेन फॉलो करते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए डीपर लेवल के लिए प्रोजेक्शंस का कार्ड कहता है कि शायद आप सच को सच की तरह से नहीं देख पा रहे हैं। जो भी आपके माइंड में प्रोजेक्शन है उसी चीज़, जगह, इंसान के लिए आप उसी के हिसाब से हर चीज़ को डील कर रहे हैं। जैसे होता है ना, सामने वाले की इंटेंशंस हमारे लिए अच्छी नहीं हैं, लेकिन अगर उनको लेकर हमारे माइंड में एक बहुत पॉजिटिव इमेज है, यानी कि उनकी अगर हमारे माइंड में एक पॉजिटिव इमेज है, तो उनकी गलत चीज़ों को हम नहीं देख पाते हैं या नहीं देखते हैं। हमें ऐसा ही लगता है कि भाई वो इंसान बहुत अच्छे हैं। और ऐसे ही देखिए जब सामने वाले के मन में हमारे लिए बहुत एक पॉजिटिव है, लेकिन हमारे माइंड में उनको लेकर एक नेगेटिव इमेज है, तो उनकी अच्छी चीज़ों को हम नहीं देख पाते हैं, उनकी हर चीज़ ही हमें गलत लगती है। और देखिए जब हम ऐसा कर रहे होते हैं तो हम सही डिसीजंस नहीं ले पाते हैं, सही चॉइसेस नहीं कर पाते हैं और फिर हमसे गलतियां भी होती हैं जो उस टाइम हम नहीं देख पाते हैं, लेकिन आगे जाके जब हमें पता लगता है तो बहुत परेशान होते हैं। तो देखिए कहने का मतलब यही है कि जो भी आपके माइंड में उस जगह इंसान के लिए एक इमेज बनी हुई है, पॉजिटिव या नेगेटिव, आप उसके हिसाब से चीज़ों को ना डील करें। आप सच को जानें, आप सच को सच की तरह ही देखें। कोई भी बड़ा डिसीजन, कोई भी बड़ी चॉइस लेने से पहले, कोई भी डीलिंग्स करने से पहले। और देखिए कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि आप किसी रिलीजियस स्पिरिचुअल एक्टिविटी में अपने आप को इन्वॉल्व कर रहे हैं या फिर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और देखिए ये भी सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफ़र करेगा।
कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप किसी रिलीजियस प्लेस को विज़िट करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई रिलीजियस गैदरिंग या फिर कोई रिलीजियस सेरेमनी आपके घर में है या फिर आपके किसी क्लोज वन के घर में है जिसको आप अटेंड करना चाह रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए डिस्कवरिंग ट्रुथ का कार्ड है और ये कार्ड कहता है you stand in the light of truth. तो देखिए बहुत ही क्लियरली ये गाइडेंस आपके पर्सनल फ्रंट के लिए है और प्रोजेक्शंस के कार्ड में मैंने आपको बताया भी था कि आप सच को सच की तरह नहीं देख पा रहे हैं और देखिए गाइडेंस भी आपको यही कह रही है कि आप सच को पहले जानें, सच को समझें, सच से अपने आप को वाकिफ़ करें कोई भी एक्शन, कोई भी इनिशिएटिव लेने से पहले। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए साउथ नोड का कार्ड है और देखिए साउथ नोड टैरो में केतु को रिप्रेजेंट करता है। तो इस वीक आप ग्रे, ब्लू, ब्लैक कलर के कपड़े अवॉइड करें और लाइट शेड्स पहनेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए इस वीक होगा ट्यूसडे। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।